हेलो दोस्तों, कैसे हो आप लोग? मैं हूं आपका दोस्त अजय और मेरे चैनल पे आप लोगों का हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के समक्ष पर्यावरण विषय का लेसन प्लान लेकर आया हूं, तो चलिए शुरू करता हूं। सर्वप्रथम ऊपर पाठ्य योजना संख्या लिखेंगे, फिर नीचे विद्यालय का नाम रहेगा जहां शिक्षण कार्य के लिए जाएंगे, नीचे पांच कॉलम बनाएंगे, दिनांक, कक्षा, विषय, कालांश, अवधि, इसको फिल करेंगे। विषय हमारा पर्यावरण है, कक्षा छह है, प्रकरण का नाम है अपशिष्ट पदार्थों का निस्तारण। तो देखिए दोस्तों, इसका सामान्य उद्देश्य क्या है? बच्चों को पर्यावरण के तथ्यों को बताना, बच्चों में पर्यावरण विषय के प्रति रुचि जागृत करना, पर्यावरण का समस्त जीवधारियों पर पड़ने वाले प्रभाव को बताना, बच्चों में प्रकृति के प्रति प्रेम का भाव उत्पन्न करना, बच्चों को प्राकृतिक घटनाओं से अवगत कराना। विशिष्ट उद्देश्य क्या है? देखिए, बच्चे अपशिष्ट पदार्थों के बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे, बच्चे अपशिष्ट पदार्थों के निस्तारण की जानकारी प्राप्त करेंगे। इसके बाद शिक्षण विधि है, प्रश्नोत्तर विधि, व्याख्यान विधि, स्पष्टीकरण विधि। सहायक सामग्री है, खुले में शौच से हानियों को दर्शाता हुआ चित्र तथा शौचालय का चित्र आदि। पूर्व ज्ञान, बच्चे अपने परिवेश में पाई जाने वाली गंदगी से परिचित हैं तथा अपशिष्ट पदार्थों के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं। इसके बाद प्रस्तावना प्रश्न, प्रस्तावना में देखिए तीन कॉलम बनाएंगे, क्रम संख्या, छात्राध्यापक क्रिया और छात्र क्रिया। पहला प्रश्न करेंगे, अपशिष्ट पदार्थ कितने प्रकार के होते हैं? छात्र बताएंगे तीन प्रकार के। अब इसी से दूसरा प्रश्न बनाएंगे, तीनों प्रकारों का नाम बताओ, ठोस अपशिष्ट, द्रव अपशिष्ट, गैस अपशिष्ट। अब इसके बाद यहीं से तीसरा प्रश्न करेंगे, ठोस अपशिष्ट का निस्तारण कैसे करना चाहिए? छात्र मौन हो जाएंगे, यही समस्यात्मक प्रश्न हो जाएगा। इसके बाद उद्देश्य कथन, उद्देश्य कथन में बच्चों आज हम लोग अपशिष्ट पदार्थों का निस्तारण नामक पाठ का विस्तृत अध्ययन करेंगे। इसके बाद प्रस्तुतिकरण, प्रस्तुतिकरण में तीन कॉलम बनाएंगे, शिक्षण बिंदु, छात्राध्यापक क्रिया, छात्र क्रिया और श्यामपट्ट कार्य, चार कॉलम बनाएंगे। फिर उसके बाद देखिए शिक्षण बिंदु है हमारा अपशिष्ट पदार्थ। प्रश्न करेंगे बच्चे से अपशिष्ट पदार्थ किसे कहते हैं? छात्र क्रिया में छात्र बताएंगे कि घरों से निकले कचरे को। अब अगला प्रश्न करेंगे, अपशिष्ट पदार्थों का क्या उपयोग हो सकता है? छात्र मौन हो जाएंगे, अब स्पष्टीकरण देंगे। इधर उधर फेंकी वस्तुएं ही कचरे का रूप धारण कर लेती हैं, इन्हें ही अपशिष्ट पदार्थ कहते हैं। ठोस अपशिष्ट दो प्रकार के होते हैं, एक जो सड़ गल जाते हैं, दूसरा जो कभी नहीं सड़ते। छात्र ध्यान से सुनेंगे और श्यामपट्ट कार्य में कंपोस्ट पिट बनाकर। अब इसके बाद अगला शिक्षण बिंदु देखिए क्या है। अगला शिक्षण बिंदु अभी इसमें बाकी है सर। देखिए, अपशिष्ट पदार्थों का सही उपयोग यह है कि एक गड्ढा बनाओ तथा उसमें अपशिष्ट पदार्थों को डालो तथा उसमें पानी का छिड़काव करो जिससे वो नम बना रहे। ऐसा तीन से चार माह तक करने पर वह खाद बनकर तैयार हो जाता है। इसके बाद अगला शिक्षण बिंदु है पॉलीथीन प्लास्टिक कचरा। प्रश्न, पॉलीथीन कितने वर्षों में सड़ती है? छात्र मौन हो जाएंगे, स्पष्टीकरण देंगे। प्लास्टिक को आसानी से नष्ट नहीं किया जा सकता। पॉलीथीन को गलने या सड़ने में लगभग 200 वर्ष लग जाते हैं। उसे जलाने पर जहरीली गैसें निकलती हैं जिसके कारण भयानक बीमारियां फैलती हैं। छात्र ध्यान से सुनेंगे, पॉलीथीन की जगह झोला लेकर बाजार जाएं। इसके बाद है द्रव अपशिष्ट पदार्थ। प्रश्न, द्रव अपशिष्ट पदार्थ के बारे में क्या जानते हैं, क्या जानते हो? छात्र मौन हो जाएंगे, स्पष्टीकरण देंगे। द्रव अपशिष्ट पदार्थ वे हैं जो तरल अवस्था में होते हैं। उदाहरणतः शौचालय से बहने वाला मल जल, शराब शराब, शक्कर के कारखानों में प्रयुक्त रसायन आदि। छात्र ध्यान से सुनेंगे। नालियों में समय समय पर चूने का छिड़काव करें। धुएं से हानियां। प्रश्न, धुएं से क्या हानियां हैं? छात्र मौन हो जाएंगे, स्पष्टीकरण देंगे। धुएं में कार्बन डाइऑक्साइड के अलावा कुछ हानिकारक गैसें व ठोस कणीय पदार्थ होते हैं। इन्हें गैसीय अपशिष्ट गैसीय अपशिष्ट पदार्थ कहते हैं। इसमें श्वास संबंधी बीमारी तथा खांसी, आंखों में जलन होती है। बोध प्रश्न करेंगे बच्चे से, अपशिष्ट पदार्थ कितने प्रकार के होते हैं? गैसीय अपशिष्ट पदार्थ के स्रोत बताओ। पॉलीथीन कितने वर्षों में सड़ती है? मूल्यांकन प्रश्न होगा दोस्तों, धुएं से क्या क्या हानियां होती हैं? अपशिष्ट पदार्थ का सही उपयोग कैसे करोगे? शौचालय से क्या लाभ है? निरीक्षण कार्य जब छात्र श्यामपट्ट श्यामपट्ट कार्य उतार रहे होंगे तब छात्राध्यापक कक्षा में घूम घूम कर उनकी कॉपियों का निरीक्षण करेंगे। गृह कार्य दे देंगे दोस्तों, कंपोस्ट पिट कैसे तैयार करते हैं याद करके आना है। नीचे हस्ताक्षर पर्यवेक्षक रहेगा, हस्ताक्षर छात्राध्यापक रहेगा। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक बटन जरूर दबाइएगा और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कर लीजिए, क्योंकि ऐसे ही लाभदायक वीडियो मैं लेकर के आता रहता हूं दोस्तों। और इसका पीडीएफ लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से आप चाहे तो डाउनलोड कर सकते हैं। धन्यवाद।